आत्मविश्वास और मूर्खता एक बहुत ही खतरनाक मेल हैं, पर अक्सर वे साथ साथ होते हैं, क्योंकि
If
अगर आपकी बुद्धि एक ही ढर्रे में न फंसी हो, अगर आप अपनी बुद्धि से हर चीज को उसके सच्चे रूप में देखें,
look at everything as it is,
तो स्वाभाविक रूप से आपको संदेह होगा, आप में झिझक होगी, जो आज बहुत महत्वपूर्ण है। जैसा कि विज्ञान और तकनीक के साथ मानव क्षमताओं का जबरदस्त विकास हुआ है, ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण है कि अगर हम किसी बारे में नहीं जानते, अगर हमें किसी बारे में पूरी स्पष्टता नहीं है, तो हमें जरूर झिझकना चाहिए। हमारे अंदर आत्मविश्वास नहीं होना चाहिए। आत्मविश्वास बस कुछ चीजों पर विश्वास कर लेने से आता है, पर स्पष्टता सिर्फ अपने बोध को बढ़ाने से ही मिलती है, जिसके लिए बहुत काम करना पड़ता है अपनी स्पष्टता को बढ़ाने के लिए। पर आत्मविश्वास बस किसी चीज पर विश्वास करने से आ जाता है। आप मान लेते हैं कि यह होने वाला है, आप मान लेते हैं कि यही करना सबसे अच्छा है, आप मान लेते हैं कि भगवान आपके साथ हैं, आप मानते हैं कि आप स्वर्ग के लिए काम कर रहे हैं, तो अचानक आप में आत्मविश्वास आ जाता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप में स्पष्टता है।
so
तो आत्मविश्वास स्पष्टता का विकल्प नहीं हो सकता। और
once
जिसे मूर्खता कहा या माना जाता है, जरूरी नहीं है कि ये बुद्धि की कमी है, पर उन चीजों के बारे में निष्कर्ष निकाल लेना जिन्हें हम नहीं जानते, वो मूर्खता है। और ऐसी चीजों के बारे में निष्कर्ष निकाल लेने से दुर्भाग्यवश हमेशा आत्मविश्वास पैदा होगा। आत्मविश्वास से स्पष्ट देखने की क्षमता की भरपाई नहीं हो सकती।
the ability to see clearly with confidence.
मानवता को स्पष्टता की जरूरत है, आत्मविश्वास की नहीं।
I know
मैं जानता हूं कि दुनिया में प्रेरणा देने वाले वक्ता आत्मविश्वास रखने को कहते हैं। अगर आप में स्पष्टता है तो आपको आत्मविश्वास की जरूरत नहीं। अगर आप बिल्कुल साफ देख सकते हैं तो आत्मविश्वास जरूरी नहीं है। जब आप कुछ चीजें साफ नहीं देख सकते तभी आप ये सोचने की कोशिश करते हैं कि आत्मविश्वास एक पुल की तरह आपको उन चीजों तक ले जाएगा। तो कभी-कभी ये काम कर सकता है। ये ऐसा है जैसे आपके पास कोई नारा है और आप मानते हैं कि आपके सितारे सही हैं, आपके जन्मदिन के हिसाब से आज आप नहीं मर सकते, और आप एक बिजी हाईवे पर बस दौड़ने लगते हैं। तो शायद कभी-कभी आप पार कर भी लें, बस संयोग से या कुछ ड्राइवरों की मेहरबानी से। पर अगर आप ऐसा आत्मविश्वास रोज आजमाएँगे तो हम जानते हैं कि आप कहाँ मिलेंगे। तो आप अपनी स्पष्टता या स्पष्टता में कमी की भरपाई आत्मविश्वास से करने की कोशिश मत कीजिए, वरना आपके अंदर मूर्खता पैदा होगी, क्योंकि आप उन चीजों के बारे में निष्कर्ष निकालने लगेंगे जिनके बारे में आप नहीं जानते। एक इंसान के लिए ये एकदम ठीक है, ये बहुत ही मानवीय और अद्भुत है। ये देखना जो मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता।
and seeing
और अनजान चीजों के बारे में मैं नहीं जानता का भाव ही हर चीज के बारे में स्पष्टता पैदा और विकसित करने की बुनियाद है। शायद ये रातों रात न हो, पर आपको इसके लिए काम करना होगा। पर बुनियादी सिद्धांत यही है, जो मैं नहीं जानता मैं नहीं जानता, और ये बिल्कुल ठीक है।